इंटरेस्टिंग कंपनी का करते हैं जिक्र जिस पर SEBI ने हाल ही में लिया है एक्शन। क्या है ये कंपनी, किस तरह का एक्शन हुआ है और इस कंपनी का कारोबार बेहद इंटरेस्टिंग है। मल्टीटास्किंग दीप, हाँ, जिससे आपको बोले कि भाई आप एंकरिंग तो करते ही हैं, है ना, आप किसी प्लांट में जाके कोई कार के लिए ओ ई एम्स बनाने हो वो भी काम कर लें।
मल्टीटास्किंग, हाँ, एंकरिंग सही है, ओह ओके,
हाँ <laughs> या मैं आपको कहूँ कि कोई कभी एक आध दिन खेत में जाके कोई <laughs> ऐसा करना हो, मल्टीपल मल्टीटास्किंग नहीं पॉसिबल नहीं है, अफसोस।
ऐसे स्किल सेट नहीं पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है।
इस कंपनी के पास है।
क्या बात कर रहे हैं?
हाँ, ये कंपनी है, सॉफ्टवेयर भी बनाती है और चावल भी बेचती है।
हाँ, हम्म, सॉफ्टवेयर और चावल, बढ़िया कनेक्शन है सर।
इसी तरह के कनेक्शन, <laughs> ज़्यादा कनेक्शन बताने के लिए आशीष हमारे साथ जुड़ चुके हैं। बड़े बड़ी इंटरेस्टिंग कंपनी है, जानिए क्या करती है कंपनी और SEBI पर किस तरह का हुआ है एक्शन। आशीष बताइए।
सर पुरानी कंपनी पिचासी छियासी में लिस्ट हुई थी। पहले इसका नाम था Cressanda Railway सॉल्यूशंस, फिर उसके बाद नाम बदल के हो गया Cressanda Solutions. और कंपनी में अगर आप देखें तो सिर्फ ऊपर से लेकर नीचे तक घोटाले ही नजर आएंगे। और SEBI की तरफ से 35 पेज की बड़ी रिपोर्ट है, ये बड़ी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट है। सबसे पहले आप देखिए कि एफ वाई फिफ्टीन से लेकर ट्वेंटी तक कंपनी की जीरो आई थी, बिल्कुल रेवेन्यू थी नहीं, कुछ भी नहीं था। लेकिन एफ वाई ट्वेंटी थ्री में सडनली अगर आप देखें तो जो एफ वाई ट्वेंटी टू में रेवेन्यू केवल 18 लाख रुपए थी, वो बढ़कर 75 करोड़ हो गई। 18 लाख से सीधे 75 करोड़, एक साल में बड़ी बढ़त यहाँ पर आपको देखने को मिली। लेकिन इसके बाद अगर आप देखें तो लगातार सिलसिले चले, तीन महीने में तीन बार कंपनी का रजिस्टर्ड एड्रेस बदल गया। इसके बाद अगर आप देखें तो नवंबर 2021 से लेकर फरवरी 2022 के बीच में कई सारे डायरेक्टर्स और के एम पी ऐसे थे जिन्होंने इस्तीफा दिया। प्रमोटर होल्डिंग लगातार अगर आप देखें तो घटती गई। सितंबर 2021 में जो कंपनी की होल्डिंग थी प्रमोटर्स की 30.12% थी, जो कि नेक्स्ट क्वार्टरली अपडेट में घटकर 8.42% होगी। और इसके दौरान अगर आप देखें ना तो लगातार स्टॉक के प्राइस में बढ़त देखने को मिली। लेकिन इसके बीच में ये जो रेवेन्यू इन्होंने दिखाई है, ये दरअसल चावल की सर्कुलर ट्रेडिंग से, यानी तीन एंटिटीज ऐसी थी जो आपस में चावल पेपर पे खरीदती थी और बेचती थी। लेकिन SEBI ने एक कदम आगे जाके पता लगाया और इनके जो इनवॉइसेज हैं इसकी रैंडम चेकिंग की कि आपने ठीक है बताइए चावल खरीदे बेचे सब सही है, एक तो आप सॉफ्टवेयर कंपनी है चावल का काम कर रहे हैं, वो देखा, तब पता चला कि जो इनवॉइसेस पे वाहन नंबर दिए गए थे कि जिससे ट्रांसपोर्ट आया गया है, उससे मालूम पड़ा कि ये तो नॉन एग्जिस्टेंट है और जो दो निकल कर आए वो टू व्हीलर के थे।
है?
हाँ,
तो क्यों चावल की डिलीवरी टू व्हीलर पे नहीं हो सकती? थैली भर के ले गए होंगे?
कितने?
<laughs> नहीं, ज़्यादा था चावल।
पिचहत्तर करोड़ की रेवेन्यू दिखा रहे हैं सर, पिचहत्तर करोड़ में कितने चावल आएंगे?
ओ अच्छा अच्छा, हाँ पिचहत्तर में तो मुझे लगा कि मतलब <laughs> दो चार किलो घर के यूज। <laughs> नहीं, इंटरेस्टिंग, चावल की डिलीवरी टू व्हीलर पर।
टू व्हीलर पे कर रहे हैं।
तो पहले नाम रेलवे था, फिर सॉफ्टवेयर में गए
हाँ।
हाँ सॉफ्टवेयर में गए।
और फिर चावल की डिलीवरी में गए, वो भी टू व्हीलर से।
हम्म हम्म ओके।
टू व्हीलर से। और कुछ तो बोगस ही निकल गए पूरी तरीके से। लेकिन ये सब में जब रेवेन्यू दिख रही ना तो स्टॉक प्राइस लगातार बढ़ते चले गया, है ना? और जो रिटेल पार्टिसिपेंट्स हैं वो लगातार बढ़ते गए, प्रमोटर्स धीरे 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 निकलते गए और निकल निकल के लास्ट रह गया इनका 0.10 परसेंट। लेकिन तब भी प्रमोटर ने अगर आप देखें तो एक प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट किया जिसमें छियासठ करोड़ जुटा लिया।
हाँ अच्छा।
हाँ और ये एंटिटीज भी अगर आप देखें ना तो SEBI को संदेहजनक नजर आई हैं।
ओके।
तो इस बेसिस पर अगर आप देखें तो जो स्टॉक प्राइस 70 पैसे के आसपास ट्रेड करता था 2021 में, वो 2022 मई में 50 रुपए पहुंच गया। प्रमोटर्स अपना पूरा माल बेचकर निकल गए और रिटेलर्स हो गए ट्रैप,
और ये फिर प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट हो चुका है?
अलॉटमेंट हो गया।
अच्छा, ये कुछ नाम है किसने लिए? नहीं है,
सब ऐसे ही रैंडम नाम है, कोई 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 बड़ा नाम, दूर दूर तक बड़ा नाम नहीं है।
रैंडम, ऐसा कोई बड़ा नाम नहीं। ओहो क्या बात है। लेकिन आशीष ने मेहनत की और पूरा रिपोर्ट पढ़कर अच्छे पॉइंटर्स निकाल के लाए हैं आशीष, और रेगुलेटर ने भी बड़ी मेहनत की है इसमें, बिल्कुल इसमें कोई डाउट
ये मतलब सही है सर, सत्तर पैसे वाला पचास रुपये हो गया और सब अपना माल बेच कर निकल गए,
का दाम। हम्म, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है।
लोग अटक गए इसके साथ।
चलिए ये है आ, कुछ कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो <coughs> सॉरी हम्म तो ये आपके लिए इस कंपनी पे पूरा का पूरा एक्शन। आइए बढ़ते आगे।